हेलो दोस्तो टेक टाइम्स के एक ओने वीडियो में आप लोगा स्वागा थे और इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme device के अंदर जो convenience tool होता है उसके बारे में तो जब आप settings में जाएंगे तो settings में आपको दिख जाएगा convenience tool तो convenience tool क्या है इस वीडियो में आप लोग को पता चलेगा detail में बताऊंगा इसके बारे में जो option आपको दिख जाएगा वह एक आप Google Assistant with power button तो यह feature क्या है तो अगर आप power button को five minute के लिए करके राखेंगे तो आपको Google का जो assistant है यह open हो जाएगा ओके second convenience tool जो navigation button है तो navigation button क्या है आप देख सकते हैं मैं आभी जेक्स्चार option यूज कर रहा हूं तो यह जेक्स्चार option को मैं change करके मैं virtual button में भी यूज कर सकता है आप देख सकते हैं यहाँ पर हमी virtual button आ चुका है तो हम यह virtual button भी यूज कर सकते हैं तो यह navigation option तो मैं जेक्स्चार को ही चूज करता हूं उसके बाद आपको sst ball एक का option मिल जाता है sst ball बहुत ही अच्छा चीज़ आगर आप इसको यूज करते हैं तो हम इसको turn on करते हैं तो sst ball आगर आप general operation करना चाहते हैं आप देख सकते अगर double tap करेंगे तो आपको multitask आ जाएगा ओके उसके बाद touch and hold आगर करेंगे तो home button में चले जाएंगे बहुत सारे चीज़ आपको यहाँ पर इसके जरीए देखने को मिल जाते हैं तो यहाँ पर एक और option है यहाँ पर tab menu का भी option है अगर आप इसको tab menu पर change कर देंगे तो आपको menu button दिखेगा अगर आप back होना चाते हैं तो back हो सकते हैं अगर आप home जाना चाते हैं तो home जा सकते हैं तो बहुत सारे option आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे इस ball के जरीए तो हम इसको turn up कर सकते हैं और आप इसको visible या फिन invisible transparent से भी यहाँ पर choose कर सकते हैं जाएंगे quick return bubble यह बहुत ही easy है एक अगर आप click करते हैं तो return कर जाएंगे back हो जाएंगे इस bubble के जरीए तो उसके बाद हम जाएंगे smart slider smart slider एक बहुत ही अच्छा convenience tool है realme device में तो अगर आप इसको on करेंगे तो हम default को इसमें दिखेंगे आप देखते हैं यह रहा slider आप slider को दिख सकते हम slider को यहाँ पर लाते हैं आप यहाँ पर add कर सकते हैं जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अगर आप application add करना चाते हैं तो directly यहाँ से आप file manager को open कर सकते हैं आप देख सकते हैं file manager floating mode पर है हाँ दोस्तों आप इसको floating mode पर रखके भी operate कर सकते हैं उसके बाद आप add क करना चा浪े हैं तो यहां पे कोई भी application Add कर सकते हैं बहुत ही आसाणी के साथ और आगर आप इसको hide करना चाथे तो भी आप इसको कर सकते हैं या फिर आप CCNEB में भी यहा पे चला सकते हैं बहुत ही आसाणी के जरीए दोस्तों ओके तो इसके बाद हम आकिर के कुछ जेक्सचार एन मोसेन में चले आते हैं तो जेक्सचार स्क्रीन आफ जेक्सचार अगर आपका स्क्रीन आफ है तो जेक्सचार आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे आप देख सकते हैं अगर आप डॉल टैप करेंगे तो स्कीन टर्न हो जाएगा अगर आपका स्कीन लॉक है ओ आगर आप ड्रॉ करेंगे तो कैमरा उपन हो जाएगा भी ड्रॉ करेंगे तो फ्लैस ओन हो जाएगा म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं इसके जरीए बहुत सारे चीज़ और आगर आप यहाँ पर जेक्सचार आड़ करना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पर इसली जेक्सचार ले लिया है इदे हैं स्क्रीन सोट आप इसको डूडल कर सकते हैं एडिट कर सकते हैं या फिर डारेक्ली यहां से डिलीट भी कर सकते हैं और रेज टू एक आपका ऑपसेन आटो एर पिक अप ऑप ऑटो स्विच टू एर रिसीवर और फ्लिप टू म्यूट इंकमिंग कॉल का आपको यहां पर सारा का सारा देने को मिल जाते हैं तो यह रहा डिटेल में कॉन्वीनेंस टूल जो रियल मी डिवाइस में होता है अगर आपके बास एक रियल मी डिवाइस है आप इसको जरूर यूज कीजिएगा दोस्तो और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगए तो सबस्क्राइब भीजिए टिक टाइम्स को सियार किजिए इस वीडियो को आपने दोस्तों के साथ मैं मिलूँगा मेरे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए सायोन आरा बाई बाई वाई एवन आइस जे थैंक यू बाई